हेलो फ्रेंड्स, आज हम एक और क्वेश्चन करने जा रहे हैं centre of mass में। तो दो मासेस दे रखी है, सिक्स के जी गोला मान लो एंड फोर के जी, और उन दोनों की वेलोसिटी भी दे रखी है। एक की वेलोसिटी दे रखी है फाइव वेक्टर पोजीशन में, five I cap minus J cap plus ten K cap, ठीक है, और एक दे रखा है ten I cap minus two J cap और प्लस फाइव के कैप। और इसमें पूछा है then the velocity of their centre of masses. और इसमें जो ऑप्शन दे रखे हैं ना, वो पोजीशन वेक्टर के हिसाब से ही दे रखे हैं। तो अगर हम पोजीशन वेक्टर के हिसाब से डालेंगे तो बहुत इजी क्वेश्चन है। तो v जो है वो क्या होगा, M one six into I cap minus two J cap plus ten K cap plus four into ten I cap minus two J cap plus five K cap upon six plus six plus four ten होता है, ठीक है। तो आई वी जो वेलोसिटी वेक्टर अब जो होगा वो क्या होगा, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स फाइव जा थर्टी, तो थर्टी आई कैप माइनस कितना हो जाएगा ये, minus twelve J cap plus sixty K cap, ठीक है, प्लस सिक्सटी के कैप और प्लस ये कितना हो जाएगा forty I cap plus minus eight, minus eight आ गया, minus eight J cap plus कितना हो जाएगा ट्वेंटी के कैप, ठीक है, ये हो गया, और डिवाइड बाय टेन। तो लास्ट में आपका आंसर क्या आएगा, v is equal to thirty plus forty, thirty plus forty, seventy I cap minus twelve plus eight is equal to twenty J cap plus sixty into twenty is equal to eighty K cap divide by ten. तो आंसर क्या हो गया आपका, seven I cap minus two J cap plus eight K cap, ठीक है। और यही आपका वेलोसिटी वेक्टर ही का velocity in a vector form में आपका centre of masses है। और यहीं पर ये क्वेश्चन डी एंड होता है। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ कमेंट करके मुझसे पूछिएगा, मैं ज़रूर इस प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। So bye bye and have a nice day.